दोस्तों गाय एक ऐसा जीव है जिसे हम बच्छपन से देखते आ रहे हैं ये पूरी तरह से शाकाहरी होती है और सिर्फ घासपूस ही खाती हैं माना जाता है कि गायों की 800 से ज्यादा ब्रीड्स होती हैं जिसमें से मास उत्पादन और डेरी के लिए अलग लग तरहें की ब्रीड को पाला जाता है इसलिए आज किस वीडियो में हम आपको 5 सबसे अन्यूजल गायों की ब्रीड्स कबर हमें बताएंगे दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक से रोखीजेगा क्योंकि आपका एक लाइक हमें मूटिवेट करता है निकर्स क्या आप कभी गायों के राजा से मिले हैं? अगर नहीं मिले तो लीजिए इनसे मिल लीजिए जो कि पिछले साल अपने विशालकाई शरीर की वज़े से दुनिया भर में सुर्खियां बटो रही है इनका ये शरीर गायों की भीड में इन्हें सबसे अलग दिखाता है दोस्तों हम आपको बता दें कि इसकी लंबा 194 सेंटिमिटर और वजन तकरीबन 14 से घुला है बेल्जिन ब्लू काउ दोस्तों शायद आपको इस हिन्हें में अजीब लग रहा हो लेकिन गायों की भी एक नसल बाड़ी बिल्डर बन गई है हलांकि इनकी इस शांदार बाड़ी के पीछे कोई स्पेशिल एक्सराइज या डाइट नहीं है बलकि ये सब इनके जैनेटिक्स का कमाल है हैराने की बाद तो ये है कि इनके खान पान में भी कोई परिवर्तन नहीं किया गया और ये देखने में जितनी भी गुसेल और खतरनाक लगती है उतनी शांद स्वभाव की भी है वैसे दोस्तों इनकी बाड़ी के बारे में आपका क्या ख्याल है हमें कॉमेंट केरके जरू बताईए कनुलेटिड काउ दोस्तों आप उन गायों के पेट पर बने छेद को देखकर बिलकुल ना घवराईए क्योंकि ये गाय भी बाकी गायों जैसी ही है इनके पेट पर वैग्यानिकों द्वारा ये छेद बनाया गया है ताकि वो गाय को स्वस्त रख सके दोस्तो स्वीडन और होलेंड में गायों के पेट में छेद वे गयाने को द्वारा इसलिए बनाए गए हैं ताकि ये उनके आहार पर निमेत रूप से नजर रख सके अगर उनके पेट में कुछ ऐसा चला जाता है जो डाइजेस्ट नहीं होता है तो उसे आसानी से बाहर निकाला जा सके जिससे गायों के दूद की प्रोड़क्टिविटी बढ़ेगी और स्वस्त भी रहेंगे दोस्तों इस आदमी का कहना है कि जब कोई पहली बार इसकी बैल को देखता है तो उसे अपनी आखों पर यकीन ही नहीं होता क्योंकि इसकी पालतू बैल के सींग बाकी बैलों से काफी बड़े है हम आपको बता दे 2014 में इस बैल के सींग का कार 293 सेंटी मीटर ना पा गया था इसके इतने बड़े सींग के कारण ही इसका नाम 2014 में गिनीजबु को वर्ल रिकॉर्ड में दर्ज हो गया दोस्तों इसके मालक के मताबक इसके इतने बड़े सींगों का कारण इसके जैनेटिक्स हैं क्योंकि इसके पिता और दादा के सींग भी ऐसे लंबे-लंबे थे लेकिन इसके सींग इसके पूरवज़ों से भी ज़्यादा लंबे है हली कर काओ दोस्तों अब हम जिस गाय के बार में बात करने वाले हैं वो बहुत दुरलब नसल की है ये गाय आपको जल्दी ही कहीं नहीं मिलेगी ये सिर्फ आपको भारत देश के करनाटक राजे में ही देखने को मिल सकती है इस नसल के निशानी इसके एकदम नुकीले खड़े हुए सींग है और साथ ही इस गाय के नाम से भारत सरकार द्वारा स्टैंप बे निकाले गए क्योंकि भारत देश में गायों को सदियों से पूझनिया समझा जाता है दोस्तों ये थी कुछ चुनिंदा गायों के नसल जो कि बाकी गायों से बिलकुल अलग और अनोखी है अब आप हमें कॉमेंट में बताइए कि आपको इनमें से कौन सी गाय सबसे अनोखी लगी और ऐसे इंट्रस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिलकुल मत भूलिएगा